How to fix quick VPN connection failed problem. Guys, क्या आपके साथ ये प्रॉब्लम चल रही है quick vpn के साथ? आप सभी यहाँ पे किसी भी कंट्री को सेलेक्ट करते हो और यहाँ पे आप सभी लोग यहाँ पे जैसे कनेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये कनेक्टिंग शो हो जाता है और नीचे आप सभी को कुछ इस तरीके से शो हो रहा है connection failed problem, या फिर आप सभी लोगों को यहाँ पे ये वाली परेशानी आ रही है तो आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन पे। चाहे आप यहाँ पे कुछ गेम्स खेलते होगे या फिर कुछ भी कुछ आप यहाँ पे एक्टिविटीज़ करते तो ऐसे में आप सभी का यहाँ पे connection failed देखा रहे हैं, आप यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। आप सभी के यहाँ पे quick vpn में connection failed problem आती है तो इसको कैसे फिक्स आउट करें, how to fix quick VPN connection failed problem. तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, आपको ध्यान से देखना है, नहीं तो आप कभी भी यहाँ पे यही प्रॉब्लम फिक्स करते रहोगे। तो उसके लिए आप सभी को क्या करना है, जस्ट आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, यहाँ से आपको सबसे पहले आप सभी को यहाँ से रिसेंट से सब कुछ हटा देना है। अब रिसेंट से सब कुछ हटा देने के बाद आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, जस्ट आप सभी को चले जाना है आपको यहाँ पे अपनी मोबाइल की सेटिंग्स आप सभी लोग यहाँ पे ओपन कर लीजिए, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या करना है, आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। अब यहाँ पे आपको जाने के बाद आप सभी को यहाँ पे नेटवर्क एंड कनेक्शन के ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आप सभी को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आप सभी लोग यहाँ पे देखते रहिए, आप सभी को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एरोप्लेन मोड, ठीक है। जस्ट आप सभी को यहाँ पे एरोप्लेन मोड को यहाँ पे टर्न ऑन करना है। एरोप्लेन मोड को ऑन करने के बाद आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, एरोप्लेन मोड ऑन करने के बाद जस्ट आप सभी लोगों को यहाँ पे मिलेगा एक ऑप्शन प्राइवेट डीएनएस। उसके बाद आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, जस्ट आप सभी को प्राइवेट डीएनएस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, प्राइवेट डीएनएस को आपको यहाँ पे जो है इसको यहाँ पे ऑटोमेटिक पे रख देना है और इसको नेक्स्ट कर देना है। ऑटोमेटिक पे रखने के बाद इसको नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद गाइस आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, जस्ट आप सभी लोग यहाँ पे देखते रहिए। अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे अभी सिंपली से अभी आपको यहाँ पे उसके बाद आप सभी को क्या करना है, आप जब भी यहाँ पे आपने यहाँ पे एरोप्लेन मोड को ऑन किया था, इसको सिंपली से इसको टर्न ऑफ करना है। टर्न ऑफ करने के बाद वापस से आपको यहाँ पे प्राइवेट डीएनएस पे चले जाना है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, प्राइवेट डीएनएस पे जाना है और इसको यहाँ पे टर्न ऑफ कर देना है। अब इसको टर्न ऑफ करने के बाद आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, जस्ट आपको यहाँ पे चले जाना है आपको बैक। बैक जाने के बाद आप सभी को यहाँ पे चले जाना है, आपको यहाँ पे सिंपली से एक बार एक बार से आपको यहाँ पे चले जाना है और यहाँ से आपको जाना है प्ले स्टोर एप्लीकेशन पे। प्ले स्टोर एप्लीकेशन पे जाने के बाद आप सभी को यहाँ पे सर्च करना है quick vpn. यदि आप सभी को यहाँ पे कुछ भी quick vpn में अपडेट देखने को मिल रहा है इस समय, तो आपको यहाँ पे quick vpn को यहाँ से अपडेट कर लेना है। यदि फिर आपको यहाँ पे कुछ अपडेट देखने को नहीं मिलता है, उसके बाद आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखते रहिए। आप सभी को चले जाना है वापस से आपको यहाँ पे अपनी मोबाइल की सेटिंग्स में। मोबाइल की सेटिंग्स में जाने के बाद जस्ट आप सभी लोग यहाँ पे क्लिक कीजिए ऐप्स के ऑप्शन पे। ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जस्ट आप सभी को यहाँ पे सर्च करना है quick vpn सर्च बार पे। अब यहाँ पे आपको सर्च करना है quick vpn. यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ quick vpn. तो जैसे आप यहाँ पे quick vpn सर्च करोगे तो आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरीके से quick vpn आ जाएगा। तो यहाँ पे आप सभी को क्या करना है, जस्ट आप सभी लोगों को यहाँ पे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आप सभी को यहाँ पे मोबाइल डाटा एंड वाईफाई। तो आप सभी को क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो बैकग्राउंड डाटा रहेगा इसको यहाँ पे सिंपली से टर्न ऑफ करना है। टर्न ऑफ करने के बाद तुरंत आपको यहाँ पे बैक जाना है, स्टोरेज ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से आप सभी को एक बार से क्लियर कैश और क्लियर डाटा कर देना है अपने quick vpn को। इस इसको यहाँ पे करने के बाद आप सभी को वापस से जाना है यहाँ पे और जो बैकग्राउंड डाटा है यहाँ पे हमने ऑफ किया था इसको सिंपली से आपको यहाँ पे इसको टर्न ऑन करना है। टर्न ऑन करने के बाद जस्ट आपको यहाँ पे बैक चले जाना है। अपने डिवाइस को गाइस यहाँ से आप एक बार से री रीस्टार्ट कर लो, रीस्टार्ट। अब जैसे यहाँ पे रीस्टार्ट करोगे आप सभी लोग, अब जैसे आप सभी लोग अपने डिवाइस को रीस्टार्ट करोगे, रीस्टार्ट करने के बाद आप सभी को क्या करना है, आप सभी को चले जाना है अपने यहाँ पे quick vpn पे। आप यहाँ पे देखिए quick vpn यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब ओपन होने के बाद आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, जस्ट आप सभी को यहाँ पे कोई भी आपको जहाँ पे सेलेक्ट करना है यहाँ पे आप जो भी चाहिए वो यहाँ पे कर सकते हैं। आप देखिए यहाँ पे आप यहाँ पे आपको कुछ कनेक्टिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे देख सकते हैं आपका ये कनेक्ट हो जाएगा आसानी से। कुछ इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो पसंद आ गई होगी। वीडियो पसंद है तो गाइस आप सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए और कुछ प्रॉब्लम है तो गाइस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। आई होप ये वीडियो पसंद आ गई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइस। चलिए मिलते हैं गाइस एक नई वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गाइस इस इस यहाँ पे सेटिंग को गाइस किसी भी डिवाइस में आप ट्राई कर सकते हैं और मुझे कमेंट बॉक्स में गाइस ज़रूर से बता।